हेलो फ्रेंड तो चलिए आज बनाते हैं मटर पनीर, वो भी एकदम टेस्टी और कम सामानों से। और मैं इसमें एक ख़ास चीज़ डाल के बनाने वाली हूँ, जिससे कि ये सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए मटर पनीर बनाने का ये रेसिपी देखते हैं। तो मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैं ले रही हूँ पनीर। तो यहाँ 200 ग्राम पनीर है, ये एकदम फ्रेश पनीर है मार्केट वाली। तो उसके बाद से इसको कट कर देते हैं। तो आप यहाँ पीसेस अपने इच्छा के अनुसार रख सकते हैं, जैसे ऐसे बड़ा में भी रख सकते हैं इसके, या फिर इसका स्क्वायर भी कर सकते हैं। तो आपको जो पसंद हो शेप वो कट कर सकते हैं। तो ठीक है, तो मैं यहाँ मीडियम शेप में यहाँ रख रही हूँ। ठीक है, तो इन सारे पनीर का मैं पीसेस में इसको पहले कट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ दिखाती हूँ, पूरा पनीर को कट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से स्क्वायर शेप में इसको कट कर लीजिए, ये ज़्यादा बेटर रहता है ऐसे। तो उसके बाद से जो इसमें और लगेंगे सामान तो मैं वो दिखाती हूँ। पनीर को रखते हैं साइड में, और ये है एकदम बारीक कट किया हुआ प्याज, या फिर आप इसको या फिर ये चॉपर किया हुआ, चॉप किया हुआ प्याज भी रख ले सकते हैं। उसके बाद से यहाँ है टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। ये है जो सामान हमारे लगेंगे। तो बहुत ही कम सामान से आज मैं मटर पनीर की रेसिपी बना के रेडी करूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पर गैस पर मैं यहाँ एक कढ़ाई चढ़ाती हूँ, उसमें तेल डालते हैं, सरसों का तेल। तेल की मात्रा थोड़ा अधिक डालना है, तो पाँच, चार से पाँच बड़े वाले चम्मच यहाँ तेल ऐड करते हैं। उसके बाद से यहाँ डालते हैं जीरा, तेज़पत्ता और साबुत लाल मिर्च खड़ी वाली। उसके बाद से जब ये मसाला गर्म हो जाए तो इसमें डालते हैं बारीक कट किया हुआ प्याज। आप इसमें अगर आप चाहो तो ये प्याज को बारीक कट नहीं करना है तो इसको आप पीस भी सकते हैं मिक्सर में, यानी कि इसका एक पेस्ट तैयार कर लें। तो बट क्या है कि उसका स्वाद अलग आ जाता है और इसका अलग। आप दोनों में से कोई एक चीज़ यूज़ कीजिए, या फिर इस तरह से बना सकते हैं या फिर उस तरह से। अगर आप प्याज को पीस के इसमें डालते हैं तो टमाटर को खड़े डालना, और और अगर प्याज को आप बारीक कट करके डालते हैं तो टमाटर के यहाँ पेस्ट रेडी कर लेना है। आप दोनों तरीके से बना सकते हो। तो चलिए यहाँ प्याज को फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे यहाँ पाँच मिनट के लिए फ्राई करते हैं। इसका कलर एकदम चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए, फाइनली यहाँ पाँच मिनट हो गए हैं प्याज को फ्राई करते। इसका कलर देखिए एकदम डार्क हो गया है, तो ये एकदम परफेक्ट है। अब इसको इस तरह से चला लेते हैं, ठीक है। अब प्याज को फ्राई होने के बाद इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ अभी धनिया पाउडर। यहाँ देखिए मसाला मैं यहीं पे ऐड करूँगी। तो दो बड़े चम्मच से धनिया पाउडर डालते हैं, इससे सब्जी का जो थिकनेस होता है ग्रेवी का वो अच्छा आता है। इसके बाद से यहाँ हल्दी डाल रहे हैं एक चम्मच, काश्मीरी लाल मिर्च और नमक स्वाद के अनुसार। उसके बाद से यहाँ डालूँगी जीरा पाउडर। इन सब मसालों को डालने के बाद इसको चला लेते हैं, ठीक है। ये है जीरा पाउडर।
चलिए सारे मसालों को मैं एक एक चम्मच यूज यहाँ कर रही हूँ। बस धनिया पाउडर जो है वो दो चम्मच, क्योंकि वो हमारे सब्जी के ग्रेवी को थिकनेस बढ़ाने में मदद करती है। इन सबको अच्छे से चला देते हैं। अभी यहाँ पानी का यूज नहीं करना है, बस इसको चलाते रहना है। ये देखिए, अब इसमें हम डालते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। इससे सब्जी का जो फ्लेवर है एकदम चेंज हो जाएगा। अब इसको डालने के बाद चला लेते हैं, ठीक है। ये हमारा जो मसाला है काफ़ी ड्राई हो चुका है, तो इसमें थोड़ा सा जो जार में पानी बचा था उसको इसमें मिला देते हैं, ठीक है। मिला के अब इसको चला देते हैं। ये देखिए एकदम अच्छा सा एकदम मिक्सअप हो गया है इसका। अब इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे, गैस का फ्लेम यानी कम करके आप इसको कवर करके ढक दें और पाँच मिनट के लिए पकने दीजिए, ताकि जो भी हम अभी मसाला इसमें ऐड किए हैं वो सब अच्छे से फ्राई हो जाए। जब मसाला फ्राई हो जाता है तो उसकी अलग ही एक खुशबू आने लगती है। तो इसको मैं पाँच मिनट के लिए कवर करके यहाँ छोड़ देती हूँ। आपको अगर लगे कि ये ज़्यादा ड्राई है तो थोड़ा सा इसमें और पानी ऐड कीजिए एक कप, और इसको कवर करके रख देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ अभी पानी नहीं ऐड कर रही हूँ, इसको कवर करके रख देते हैं। तो ये देखिए मसाला अच्छे से एकदम फ्राई हो चुका है। अब इसमें ऐड करते हैं यहीं पे टमाटर का पेस्ट यहाँ, ठीक है। यहाँ जो चार टमाटर हम लिए थे उसका एक अच्छा सा बारीक पेस्ट बना लेते हैं और इसमें डाल देते हैं। अब सबको अच्छे से मिला देते हैं। तो यहाँ हमारा मसाला पहले से ही फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड किए हैं, तो अब इसको दो से तीन मिनट और पकाएंगे, ठीक है। तो इसमें जो मेन है वो मसाला ही पकना है। मसाला जितना अच्छा से पकेगा तो सब्जी अच्छे से बनेगा, इसका खुशबू भी एक अलग आता है। तो ये देखिए मैं यहाँ दो से तीन मिनट हो गया, टमाटर जब डाल के हम पकाएं तो देखिए कितना अच्छा से इसका कलर आ गया। सारा मसाला में से मतलब यहाँ तेल निकल चुका है अलग से, देखिए सब लोग सब कुछ तो यहाँ परफेक्ट है ये। अब इसको इस स्टेप पे यहाँ पे हम मिलाते हैं मटर, ठीक है। तो यहाँ मैं फ्रोजन मटर का यूज कर रही हूँ, तो इसलिए मैं जब लास्ट में यहाँ डालती हूँ, जब मसाला सब पक जाए तो इसमें मटर मिला के अब इसका सॉरी मटर मिला के इसको कवर करके छोड़ देते हैं, ठीक है, दो से तीन मिनट। अगर आप मार्केट वाले फ्रेश मटर यूज कर रहे हैं तो आप स्टार्टिंग में ही मसाला के साथ उसको डाल दीजिए, क्योंकि वो पकने में टाइम लगता है और ये पहले से पका हुआ रहता है तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसे दो से तीन मिनट के लिए यहाँ कवर करके छोड़ देते हैं, ये बहुत जल्दी ही पक जाता है। तो चलिए ये देखिए एकदम परफेक्ट मसाला, अच्छा सा इसका थिकनेस देखिए, कलर देखिए, खुशबू तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आ रही है। एकदम परफेक्ट यहाँ रेडी हुआ है मसाला पक के, और मटर भी काफ़ी अच्छा से एकदम पक गया है। तो ये मतलब पाँच मिनट काफ़ी होता है मटर को पकाने के लिए, बस ये स्टीम लगा दीजिए तो ये सही हो जाता है। तो ये मसाला के साथ पक के रेडी हो गया, एकदम परफेक्ट कलर आप देख सकते हैं, एकदम मैं पास से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा सारा मसाला, थिकनेस, प्याज कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है।
अब इसके बाद से यहाँ हम डाल रहे हैं गरम मसाला। तो गरम मसाला चूँकि लास्ट में डालना चाहिए क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ रहता है, रोस्टेड रहता है मसाला। तो अगर आप स्टार्टिंग में डाल देते हैं तो उसका वो फ्लेवर नहीं आ पाता है, वो ख़त्म हो जाता है। इसलिए लास्ट में गरम मसाला डालना चाहिए। गरम मसाला डाल के इसको चला देते हैं, उसके बाद से यहाँ डालते हैं पानी। तो पानी आप अपने इच्छा के अनुसार डालिएगा, जैसा आपको थिकनेस चाहिए। आपको ये सब्ज़ी पूरी, पराठा या पुलाव या नान जिसके साथ भी खाना हो, आप उसके अनुसार यहाँ पानी कम या बेसी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पानी हम डाल देते हैं और इसको कवर करके दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम कम करके पकने देते हैं। तो यहाँ एकदम अच्छा सा ये रेडी हो चुका है, दो मिनट हो गए थे। तो मैं इसमें ऐड करती हूँ पनीर, जो हम अभी पनीर कट करके रखे थे एकदम इस तरह से इसको डायरेक्ट इसमें मिला देते हैं। पनीर डाल के इसको ऊपर नीचे अच्छा से मिला देते हैं ताकि जो भी मसाला है ये हमारे पनीर में ऑब्जर्व हो जाए और सबका एक तरह का एकदम टेक्सचर हो जाए, ठीक है। अब इसमें लास्ट में डालते हैं हम कस्तूरी मेथी। तो इसको हाथ से क्रश करके डाल देते हैं। कस्तूरी मेथी से खुशबू बहुत अच्छी आती है सब्जी में, इसका टेस्ट एकदम अलग हो जाता है। आप देखते हैं अक्सर रेस्टोरेंट में जब भी सब्जी मिलती है, मटर पनीर या शाही पनीर कुछ भी आप लो, तो उसका एक अलग ही खुशबू आती है। तो वो यही यूज करते हैं अक्सर। तो मैं हर रेसिपी में आपको दिखाती हूँ, इसका डालने से सब्जी एक अलग ही टेस्ट, टेस्ट मतलब इसका अलग हो जाता है। तो ये देखिए आप इसका थिकनेस देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट है। अब इसको एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं, गैस का फ्लेम करते हैं। और इसमें मैं जो लास्ट में बताई थी कि एक चीज़ मैं डाल के बनाने वाले हैं, तो वो है ये दही। तो मैं दो से तीन चम्मच यहाँ दही ले रही हूँ, उसको अच्छे से ब्लेंडर से ब्लेंड कर दीजिए। उसके बाद से इसको सब्जी में मिला के उसको अच्छे से चला के एक मिनट के लिए ढक दीजिए, गैस का फ्लेम कम करके। उसके बाद से जब खोलेंगे तो सब्जी का क्या टेक्सचर आएगा, क्या खुशबू आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त एकदम होटल या रेस्टोरेंट स्टाइल में सब्जी बन के रेडी होगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर। तो ये देखिए मटर पनीर एकदम बन के रेडी हो गया। इसका कलर देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, थिकनेस देखिए, एकदम होटल जैसी मटर पनीर की सब्जी बन के रेडी हो गया। और इसको मैं डेकोरेट भी एक छोटा सा कढ़ाई में, बहुत ही सुंदर सा ब्लैक कलर का कढ़ाई था, तो एकदम होटल स्टाइल में मैं इसको डेकोरेट भी कर रही हूँ। तो ये फाइनली बन के रेडी हो गया। आप इसे पूरी, पराठा, पुलाव या नान किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा खाने में। तो ये टेस्टी वाली सब्जी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा। और अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड कर सकूँ उसकी मैसेज आपको मिल सके। तो ये लीजिए, ये रहा गर्मा गर्म मटर पनीर की सब्जी एकदम रेडी हो गया। और आप लोग इसे खाइए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को भी शेयर कीजिए।
तो है ना एकदम मटर पनीर की सब्ज़ी बनाना एकदम आसान। तो आप भी इस ट्रिक को फॉलो करके इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छा से एकदम आसान तरीका है, दस मिनट में बन के ये रेडी हो जाती है। तो ये देखिए, आप इसका थिकनेस अपने कम या बेसी आप अपने स्वाद के अनुसार इसका ग्रेवी रख सकते हो। तो चलिए देखिए, यहाँ मैं ये खाने वाली पूरी के साथ, तो ये रहा फाइनली बन के रेडी हो गया। वीडियो अच्छी लगी तो।